आज मैं बनाने जा रही हूँ white sauce pasta की रेसिपी जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और चीज़ी बन के रेडी होगा, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इस तरह से अगर pasta recipe आप घर के बना के रेडी करेंगे तो रेस्टोरेंट में जाने की आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं होगी।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ white sauce pasta की रेसिपी जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और घर पर बहुत ही ईजी तरीके से हम इसको बना के रेडी करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट हमारे साथ शेयर करें। नीचे जो बेल आइकन बटन होती है उसको भी क्लिक कर दें।
यहाँ पर हम दो कप pasta ले लेते हैं और यहाँ पर बॉईल करने के लिए पानी रख देते हैं। जब पानी हमारा बॉईल हो जाए तो इसमें नमक डाल देते हैं। थोड़ा सा नमक डालने के बाद यहाँ पर ऑयल डाल देंगे। इससे हमारा जो pasta होता है वो आपस में चिपकता नहीं है। पानी को बॉयल होने देते हैं। जब हमारा पानी बॉयल हो जाता है इसके बाद अपना pasta डाल देते हैं। यहाँ पर हमने इस तरह के पास्ते का यूज किया है। आप चाहें तो मैक्रोनी pasta का भी यूज कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बिल्कुल वैसा ही आता है। जब हम अपने pasta को डालते हैं तो अब इसको ढककर थोड़ी देर के लिए पकाते हैं और ढक्कन खोलकर लगभग पाँच मिनट बाद इसको एक बार और टर्न कर देते हैं। इसको चला देने से जो हमारा pasta होता है बर्तन में तले में चिपकता नहीं है। टेन से फिफ्टीन मिनट में हमारा pasta पक के रेडी हो जाता है। इसको बॉईल करने के लिए लगभग एटीन परसेंट तक बॉईल करना चाहिए। अब अपनी एक पैन रख देते हैं, इसमें ऑयल डाल देते हैं। अब यहाँ पर कुछ सब्जियाँ लेते हैं, कटे हुए प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, स्वीट कॉर्न, गार्लिक, हरी मिर्च। यहाँ पर हम प्याज को थोड़ा बड़ा बड़ा कट करके लेते हैं। ऑयल में गार्लिक डाल देते हैं। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाता है तो इसमें हम चॉप करके गार्लिक ऑनियन डाल देते हैं। ऑनियन को यहाँ पर हमें ट्रांसपेरेंट होने तक भूनना है। इसको बहुत ज़्यादा हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इस प्रकार से जब हम अपना pasta बना के रेडी करते हैं, बहुत अच्छा pasta, कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं। यहाँ पर हमें सब्जियों को हल्का सा गलाना है, भूनना नहीं है। अपनी कटी हुई कैरेट डाल देते हैं। इसको डालने से जो हमारा pasta का फ्लेवर होता है वह बहुत ही ज़्यादा क्रंची और अच्छा आता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। यहाँ पर सब्जियों को ऑयल में हमें मिक्स करके हल्का हल्का पकाना होता है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करते हैं। इस प्रकार से जब हम pasta अपना रेडी करते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब कैरेट को डालकर थोड़ी देर ढककर पकाते हैं, जिससे हमारी कैरेट हल्की सी गल जाती है। यहाँ पर देखिए सब्जियों को हमने हल्का सा भूंजा है, तला। कटी हुई शिमला मिर्च डालते हैं, शिमला मिर्च बाद में डालनी चाहिए, स्वीट कॉर्न डाल देते हैं। इस हिसाब से जब हम सब्जियों को डालते हैं तो सब्जियाँ हमारी एक तरह से पक्के रेडी होती हैं, क्योंकि शिमला मिर्च का जो पकने का प्रोसेस होता है वो बहुत फास्ट होता है, इसीलिए हम यहाँ पर कैरेट और ऑनियन को थोड़ा फास्ट डाल देते हैं। इस प्रकार से जब हम pasta को बना के रेडी करते हैं वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। थोड़ी देर और ढककर पकाते हैं। एक मिनट के लिए लिड बंद कर ढककर पकाने से हमारा जो pasta की सब्जियाँ होती हैं बहुत अच्छी तरह गल के रेडी हो जाती हैं। यहाँ पर जो हमें सब्जियों का पकाने का प्रोसेस है उसको मीडियम हाई पे रखना चाहिए, जिससे सब्जियाँ बहुत ही क्रंची बन के रेडी होती हैं। जब इस प्रकार से हम pasta बनाते हैं बहुत ही टेस्टी बनता है।
सब्जियों को जब ऑयल में इस प्रकार गलाते हैं तो उनका क्रंचीनेस भी ख़त्म नहीं होता और टेस्ट भी बढ़ जाता है। कुटी हुई काली मिर्च डाल देते हैं। इसका फ्लेवर जब सब्जियों में आता है तो हमारी सब्जियों का जो खाने में टेस्ट होता है वो भी बढ़ जाता है। White sauce pasta में जो सब्जियों का फ्लेवर आता है वो खाने में बहुत ही क्रंचीनेस और फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और स्टेज पर अब हम अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं, इसको सब्जियों को एक साइड रख देते हैं और गैस पे सॉस बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर एक कढ़ाई में Butter डाल देते हैं। Butter या घी का यूज आप कर सकते हैं या ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन Butter डालने से उसका टेस्ट बढ़ जाता है। Maida डाल देते हैं। अपने वाइट सॉस बनाने के लिए यहाँ पर हमने थ्री या 4 tbsp Maida का यूज किया है। यहाँ पर जो हम pasta लेते हैं उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर Maida का यूज करते हैं। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते हैं। इस प्रकार से जब हम अपनी Maida को भूनते हैं तो हमारा जो वाइट सॉस बन के रेडी होता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। यहाँ पर Maida को अच्छी तरह भून के रेडी कर लेना चाहिए। उसी पर उसी से हमारा जो white sauce pasta होता है बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। इसको भूनते हुए हमें गैस की फ्लेम को मीडियम और लो में रखना चाहिए, जिससे हमारा जो Maida होती है वो जलती नहीं है और अच्छी सी कुक होके रेडी हो जाती है। जब इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो Milk डाल देते हैं। यहाँ पर लगभग 2 cup Milk का यूज करते हैं। इस रेशियो में जब हम अपना सॉस बना के रेडी करते हैं, जो हमारा सॉस होता है बहुत ही अच्छा क्रीमी और वाइट बन के वाइट सॉस बन के रेडी होता है। अब इसको मिक्स करने के लिए यहाँ पर विस्कर का यूज करते हैं, जिससे जो हमने Maida डाली है वो Milk में अच्छी तरह से मिल जाए। अगर गुलटियाँ रहती हैं तो जो हमारा वाइट सॉस होता है वो अच्छा बन के रेडी नहीं होता है। अब लगभग मीडियम हाई फ्लेम पर जब इस प्रकार से मिक्सर से हम इसको चलाते हैं तो हमारा सॉस बन के रेडी हो जाता है। जब ये सॉस गाढ़ा हो जाता है तब इसमें नमक डाल देते हैं, चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, Mixed herb seasoning डाल देते हैं। इसको डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। कुटी हुई काली मिर्च डाल देते हैं और इन सभी चीज़ों को आपस में मिक्स कर देते हैं। इस प्रकार से जब सॉस में हम इन मसालों को डालते हैं तो हमारा जो सॉस होता है बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। जो रेस्टोरेंट होते हैं वहाँ पर इसी प्रकार से जब white sauce pasta हम स्पैचुला को उल्टा कर कर देखते हैं तो इसमें कोटिंग हो जाती है। फिंगर चलाने से ये आपस में मिक्स नहीं होती। अब इसमें वेजिटेबल डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं। देखिए हमारा pasta भी कुक होके रेडी हो चुका था। जब हम pasta को कुक करते हैं तो उसको जब हम पानी में निकालते हैं तो ठंडे पानी से इसको धुल देते हैं, जिससे हमारा जो pasta होता है आपस में चिपकता नहीं और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बन के रेडी होता है। अब हम सभी चीज़ों को आपस में मिक्स कर देते हैं। इस स्टेज पर अगर आपको लगता है आपका सॉस गाढ़ा हो गया तो थोड़ा सा पानी और Milk भी आप मिला सकते हैं, जिससे हमारा white sauce pasta बहुत ही जूसी बन के रेडी होता है। अब जब ये आपस में मिक्स हो जाए तो यहाँ पर हम प्रोसेस चीज़ डाल देते हैं। अगर आप चाहें मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं। इस प्रकार से जब हम चीज़ डाल देते हैं तो बच्चों का ये और भी ज़्यादा फेवरेट हो जाता है और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। चीज़ की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चीज़ डालने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और क्रीमी बन के रेडी होता है। अब अपने white sauce pasta को सुपर क्रीमी और super tasty white sauce pasta को एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ऊपर से मिक्स अप और चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, जिसको डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है।